नमस्कार निवेश 2021 मनी गुरू स्पेशल सिरीज में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ स्वाथी रायना नए साल की तरफ हम बढ़ रहे हैं और ये सही समय है साल 2020 को थोड़ा रिकैब करने का उसकी हाइलाइट समझने का और क्या लेसन्स क्या सबक क्या नए चीज हम नए साल में लेकर जा रहे हैं वो सब समझने का हमारे साथ आज है खास महमान परचे करा दें राहूल जैन हैड परसनल वेल्ट अडवाईजरी एडवाईज राहूल आपका बहुत स्वागत है मनी गुरू में कि यदा, सब से पहले एक नजर डाल लेते हैं आज हम शो में जानेगे वैल्ट क्रेशन अइसेट अलूकेशन का क्या मार्च से नवंबर तक बाजार के सपर से क्या ले आप सबक ? नए साल में एक्विटी निवेशत क्या करें साथी 2020 में मोबाइल ट्रेडिंग कैसे हुई हिट राहूल साल 2020 अगर हम देखें तो ना सिर्फ हमारी निजी जिन्दगी में बलकि हमारे आसपास शेहर बाजार में हमारे निवेश में काफी इवेंटफुल साल रहा है और अगर हम इसकी कुछ हाईलाइट्स की बात करें और अगर हम थोड़ा रीकैप करके मार्किट्स को ही खास तौट पर जनवरी से मार्च या फिर मार्च से नवंबर तक का अगर हम जिक्र करें तो क्या खास लगता है अगर साल 2020 के हाईलाइट्स क्या कहते हैं और आप देखें तो इकुटी मार्केट्स ने अल्मोस्ट 75-80 बसंद का रिटन दे दिया है और मार्केट्स उचाई हर दिन नहीं उचाई हिट कर रहा है तो की हाइलेट्स तो यही रहेंगे कि पहले बहुत जादा पैसिमिजन था बहुत गवराड थी इन्वेस्टर्स के अगे अमंग और अभी अब देखे जाए तो बहुत जादा इपला वेधी हैपी वो काफी खुश हैं और और काफी इन्वेस्ट्मेंट्स भी ग्रोव कर रहे हैं उनके और इकुटी साइड तो इन दाइक सेंस की इस पूरे साल में उतार चुड़ा दोनों रहें और काफी नहीं चीज़े भी सीखने को मिलिए इन्वेस्टर्स को कि कैसे पैनिक के टाइम में कैसे अपना पोर्टफिलो वो समाला जाए और आसे टालोगिशन जैसे चीज़ों के थूरू कैसे अपने आपको वेल्ट्रीशन कर सकते हैं लॉंग टम के लिए आपसलीटली कई सबक जो निवेशक है वो नए साल में लेकर जा रहे हैं जैसे आपने कहा कि मार्केट काफी साथ इवेंट फुल रहा है हमारे जिंदगी काफी इवेंट फुल रही है इन फाइक कुछ फिगर्स जो आपने हमें प्रोवाइड किये हम थोड़ा सा उन आंकडों के जरिये भी समझना चाहेंगे कि क्या खास रहा है मतलब जो ट्रेंड जो रहा है स्पेशली अगर हम निफ्टी की बात करे राहूल तो जैनुवरी टू मार्च हमने देखा थोड़ा बहुत मार्केट ठीक ठाक तो कर ही रहा था लेकिन जो बड़ा फॉल हमने मार्च में देखा उससे निवेशकों का भरोसा काफी ज़्यादा डगमगा गया तो जैनुवरी से लेकर मार्च तक का अगर हम निफ्टी का ही प्रदर्शन देखें मार्च में माइनिस 23 परसेंट शायद लोगों ने हो सकता है कि थोड़ा बहुत इसको प्रडिक्ट किया हो पर इतना ज्यादा गिरावट आएगी उसको लेकर जो इन्वेस्टर्स का जो बेहेवियर है वो किस तरीके से सामने निकल कर आया उसके लाबा मैं यह कहना चाहूंगा कि जो निवेशक अपना अच्छा रिटम नाया तो दोनों साइट के स्टोरी है जहां लोगों को नुक्सान भी हुआ और एक तरफ है जहां पर लोगों ने बहुत बड़ा ऑपोचुनिटी पकड़के उसको इन्वेस्मेंट की तरह भ अप्सलूटली और फिगर्ज भी यही कहते हैं राहूल बिकिज एप्रिल के ओनवर्ड जब अफकॉस मार्च में देखा लॉक्डाउन का सिलसिला शुरू हुआ लोगों अपने निवेश को लेकर काफी जादा कॉशिस हुए उनके मन में यह शंका भी आए कि हाँ क्या बाजार का क्या होगा उसके बाद जो फिगर्ज कहते हैं इन फैक्ट एप्रिल टू अगस्त या फिर अगस्त के बाद नवेंबर यह एक महीना रहा है जिसमें मार्किट्स हैव ड़न एक्सेप्शनली वेल तो नवेंबर में 11 परसंट का इंक्रियर और जैसा आपने बोला क अगर देखा जाए तो 70% बाजार ने अच्छा एक प्रदर्शन दिखाया अपवर्ड मूव्मेंट में तो जिन निवेशकों ने मार्च की इस गिरावट को समझ कर और उसको यहां पैरामीटर समझ कर अपना निवेश छोड़ दिया और वो अब नवंबर में हैं और वो सो उनके पैटर्न में देखिए मैं आप पहले ही बोटता है कि एक चीज़ तो निकल के आती है जिन क्लाइंट उने जिन निवेशकों ने एक्विटी को ओवर ली ब्रिच पर रखारा या फर एक्जांपल आपका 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 इंवेश्मेंट पूर्फोलिय होना चीए उसम तो टाइम आया मार्च के आसपास तो आप पैनिक कर गए विकाज आपका पूरा पूर्फोलिय हो काफी अच्छे अमाउंट से गिर गया तो आप पैनिक हो था आप मार्केट से निकलने ही कोशिश करते हैं तो आपने लॉस्ट बुक कर लिया अगर कोई निवेशक है जिन् उसका बेनिफिट उसको भी लास्ट चे मेने में काफी हुआ तो मेरा अंडर्चैंडिंग है या जो हम अपने इन्वेस्टरों को बोलते हैं निविशों को बोलते हैं कि आप अपना अच्छिट अलोकेशन को हमेशा फॉलो कीजिए उसमें किया है कि एक तो आपका रिस्क कंट्रोल रहेगा जो आपकी एज आपकी अबिलिटी के ज़ाप से ज़रूरी है आपको अंडर्चैंड करना उसके लावा आपको हमेशा अलाओ करेगा कि जब भी कोई पैनिक का टाम है या जब भी ऑपर्शुटी का टाम है तो आप उसको यूटिलाइज कर पाएं तो यह बहुत बड़ा लर्निंग रहा है इन लाग 6-9 महीने में कि जिसने उन्होंने अपना असेट आलोकेशन फॉलो किया है उन्होंने काफी अच्छा निवेश कर पाएं और काफी अच्छा आमदरी अपने निवेश से प्राप्ट कर पाएं तो आसेट आलोकेशन का जो एक राइट मेथड है राहूल वो होना क्या चाहिए जैसा आपने का कि जिसने आसेट आलोकेशन को सही से फॉलो किया मतलब कई इसे निवेशक हैं जिन्होंने हम कह सकते हैं क्योंकि जहां पर पैसे इंवल्ड होते हैं लोग काफी ग्रीडी भी हो जाते हैं उनको लगता है कि हाँ एक्विटी में अगर अच्छा रिटर्न मिल रहा है तो क्यो ना अपने पोर्टफोलियो का जादा में डाला जाए पर एक एसेट अलोकेशन का एक सही तरीका क्या होना चाहिए नाव जब हम साल 2021 में जा रहे हैं हमें 2020 से काफी कुछ सीखने को मिला है तो एसेट अलोकेशन कि स्ट्राटिजी के तहत हम आगे आने वाले निवेश के लिए लेकर लेकर लेचाड़े हैं अब जाए तो जो आपकी एज है उसको आप 100 से माइनस करेंगे सब्सक्राइब कोई 40 साल का है वह अपनी 100 से माइनस करेगा को 60 परसंद आता है तो जो हंडेड माइनस चुड़ भी एक्विटी पूर्फुलिव तो 60 परसंद आपका डेट हो सकता है और 10 परसंद गोल्ड हो सकता है तो यह आपका एक संपल आसे डालोकेशन बंग गया जिनकी उम्रे 40 साल की है अब इसमें थोड़ा आप ट्वीकिंग कर सकते हैं थोड़ा और इंप्रोवाइज कर सकते हैं जैसे थोड़ा अगर आपका प्रोफाइल हाई है तो आप साथी जगा पैसेट कर लीजिए एकुटी को अगर आपका दोड़ा इसको फॉट्फोलियो हो सकता है और यह काफी यूज करने में काफी इजी है मतलब बहुत टेक्निकल नहीं है कोई भी आसानी से इसको यूज कर सकता है एज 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 कितना फॉट्फुल एकुटी में चाहिए कितना डेट में चाहिए और कितना गोल्ड में होना चाहिए कि लोगों ने पैसे काफी जाद रेडीम किये क्या ये डर था लोगों में कि हमारा पैसा यह हमें उतना रिटर्न नहीं मिल पाए और आगया अंसर्टिनिटी है इसलिए या फिर लोग थोड़े कौशिस रहे कि अभी फिलहाल निवेश नहीं करते हैं और आगे आने वाले टाइम में हो सकता है जब मार्केट ठीक करें तो हम निवेश दुबारा से शुरू कर दें तो निवेश के लिए तो फिले चे महीने का ट्रेंड रहा है वो क्या इंप्लाई करता है निवेश के बेहिवियर के लिए तो एक चीज तो है मतलब थोड़े कस्टमर या थोड़े निवेशक कॉशिस रहें तो इसलिए आप देखिंगे जुलाई से काफी कंसिस्टेंट रेडिम्शन आ रहा है निचल फंड के अंदर तो एक तो चीज़ी हो रही है कि मीचल फंड में रिडिम्शन हो रहा है विकाज एक तरीके से लोग कॉशिस हैं उनको लगता है कि थोड़ा प्रॉफिट बॉक कर लेना चाहिए थोड़ा उनको लगता है कि मार्केट बापिस गिरे क्योंकि मार्केट ने भी काफी अच्छी वड़ोत ली दिया लास्ट पा सेकर्ड ली हमने यह भी देखा है कि बहुत लोग अपना मीचल फंड को रिडीम करके डाइक एक्विटी में भी लगाने ही गोशिश कर रहे हैं कि उनका अगर मीचल फंड इक्विटी था तो उन्हें बला कि वो को रिडीम कर लें उसके जगा थोड़ा डारेक्ट स्टॉक अभी भी हम देख रहे हैं कि मार्केट्स काफी अच्छे अच्छी राली पर हैं तो आप क्या बोलेंगे निवेशकों को हाई मार्केट में निवेश करना एक अच्छा तरीका है डिपेंड करता है कि आप अगर सब्सक्राइब निवेशक हैं अभी तक आपने कभी इंवेस्ट नहीं कि आप काफी यंग एज में तो उनकी दो कोई भी मार्केट में चालू कर सकते हैं तो आप एसाइपी के रूट से हर मेने दिए अपना इंवेस्ट्मेंट चालू कर सकत सब्सक्राइब कर सकते हैं तो वह लोग सब अभी प्रॉफिट बॉकिंग कर सकते हैं राइट नौ इसके लावा इंग मैंने एक और चीज़ देखिए बुल रन में जब भी करेक्शन आता है उस तेम लोगों के पास कैश नहीं होता हूं की हातों में क्यूंकि वो हर टाइम पुली इंवेस्टेट रहते हैं तो ऐसे मार्केट में भी करेक्शन को यूज करने के लिए थोड़ा कैश होना चीए हाथ में तो थोड़ा अगर आपका एकुटी पूर्फिली तो वहां भी थोड़ी कमी कर सकते हैं थोड़ा रेडक्शन कर सकते हैं इसके लावा एक चीज तो थोड़ा चीज़े लोग को पॉलो करने चीए कि अगर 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 आप इंवेस्ट करना ही आते हैं तो डिफेंसिव स्टेक्टर में पिर रही है और इस टाइम लिवरेज ना कीजे ये चार चीज़े मैं बोलना चाहूंगा निवेश्व को को इंकरेंट मार्केट से न चोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे राहूल से बाक्ची जारी रहेगी काफे इंट्रेस्टिंग हम समझ रहे हैं कि 2020 से 2021 के लिए हमें क्या ट्रेंड सेट करना चाहिए अपने निवेश का साथी एक चर्चा हम करेंगे मोबाइल ट्रेडिंग पर भी कितना ज्यादा फो करेंगे